Hello everyone, good evening and very welcome to Textbook Super Coaching. This is Monica, your UGC NET Management faculty. तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी की प्रिपरेशंस भी काफ़ी बढ़िया चल रही होंगी। सो दोस्तों आज के सेशन में हम यूनिट नंबर 3 जो कि है आपका ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट, इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं और ये क्वेश्चंस बेस्ड होंगे उन सारे ही टॉपिक पे बेस्ड जो टॉपिक एग्जाम में रिपीटेडली पूछे जाते हैं। तो मोटिव यही है कि एक सेशन जो भी आप देख रहे हो इससे आप का बेनिफिट हो एग्जाम में और हर एक सेशन से आप एक अच्छा स्कोर अपना निकाल सको। तो दोस्तों यहाँ पे डेली बेसिस पे दो सेशंस आपके आ रहे हैं, एक यूट्यूब पे आ रहे हैं फ्री सेशंस, वहीं दूसरा फ्री सेशन हम ऐप के थ्रू प्रोवाइड कराते हैं जिसको हम मास्टर क्लासेस बोलते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल हमारा सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि जो भी सेशंस आ रहे हैं उसका एक्सेस आपको मिलता रहे। तो दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने जून में एग्ज़ाम दिया था और यहाँ पे उन्होंने अपना JRF net या थर्ड कैटेगरी जो थी तीनों में ही अच्छे सारे यहाँ पे बच्चे जो हैं उन्होंने एग्ज़ाम को अचीव किया है अच्छे मार्क्स से। <clears throat> अगर हम मैनेजमेंट सब्जेक्ट से बात करें दोस्तों तो ऑल इंडिया रैंक थर्ड का जो अचीवर है उन्होंने भी कहीं ना कहीं हमारे ही साथ उन्होंने जुड़ा था, काफ़ी स्टडियस रहे हैं वो, उन्होंने भी डेली बेसिस पे प्रैक्टिस किया है, लाइव सेशन लिया है। तो नो डाउट जैसे उन्होंने या बाकी बच्चों ने अपना एग्ज़ाम क्रैक किया JRF का, आप भी एक अचीवर बन सकते हो, बट ज़रूरत है सही स्ट्रेटजी की और टाइम मैनेजमेंट की। तो बस जो सेशंस आ रहे हैं लाइव, इसको आपको अटेंड करना है, डाउट्स हो रहे हैं पूछो, कोई दिक्कत नहीं है, बस ज़रूरी है कि कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए और हर एक सेशन से आपको बेनिफिट मिलना चाहिए। तो स्टार्ट कर देते हैं सेशन दोस्तों। अब यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन जो दिया गया है, कह रहे हैं when the cost incurred on recruiting, training and development of the employee is considered for developing the value of employee, it is called. कह रहे हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉय हैं, जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, इनकी वैल्यू को निर्धारित करने के लिए हम ये देख रहे हैं कि इन पे कॉस्ट कितनी आई है, इनके रिक्रूटमेंट में, इनके ट्रेनिंग में या इनके डेवलपमेंट में कितना खर्चा आया है, उस बेसिस पे इनकी वैल्यू को निर्धारित किया जा रहा है, डिटरमिन किया जा रहा है। तो इस अप्रोच को क्या बोलते हैं? Replacement approach, historical cost approach, opportunity cost approach या फिर नन।
तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम एक ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी एम्प्लॉय को हमने हायर किया है तो नो डाउट उनके रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग में खर्चा हमारा होगा, और उस बेसिस पे जब हम अपने एम्प्लॉय की वैल्यू को डिटरमिन करते हैं तो इस अप्रोच को हम बोल देते हैं हिस्टोरिकल कॉस्ट अप्रोच। हिस्टोरिकल का मतलब होता है जो हिस्ट्री बन चुका है वो कॉस्ट जो कि इनकर हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहे हैं which of the following is not a function that normally performed by the HR department। हर एक ऑर्गेनाइजेशन में दोस्तों बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं और हर एक डिपार्टमेंट का अपना के स्पेसिफिक टास्क होता है, ठीक है। अब जैसे एक ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट हो गया, दूसरा फाइनेंस डिपार्टमेंट हो गया, तीसरा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हो गया, ऐसे रिसर्च डिपार्टमेंट हो गया, क्वालिटी चेक डिपार्टमेंट हो गया, फाइनेंस डिपार्टमेंट हो गया या मार्केटिंग डिपार्टमेंट हो गया। तो बहुत सारे डिपार्टमेंट जो हैं ऑर्गेनाइजेशन में बनते हैं। तो कह रहे हैं ये बताओ HR department का कौन सा काम नहीं है? Employee relation, training and development, accounting, recruitment and selections. तो अब दोस्तों ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का काम क्या होता है? जो एम्प्लॉय हैं उनके साथ एक अच्छा रिलेशन बनाना, उनको रिक्रूट करना, उनको ट्रेनिंग देना, ठीक है, उनके डेवलपमेंट के बारे में सोचना, परफॉर्मेंस अप्रेजल के लिए सोचना, तो ये सब काम जो है ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का होता है। बस अकाउंटिंग का काम करने के लिए अलग से अकाउंटिंग डिपार्टमेंट बना होता है। सो यहाँ पे कौन सा फंक्शन नहीं है? ओनली 3। इस तरीके से दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। HR में क्या क्या फंक्शन होते हैं ये भी देख लीजिए, जैसे रिक्रूटमेंट हो गया, वर्क प्लेस सेफ्टी हो गई, एम्प्लॉय रिलेशन हो गया, कंपनसेशन प्लानिंग हो गया, लेबर लॉ कंप्लायंसेस हो गए, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट हो गया। ये सारे फंक्शंस HR department के द्वारा परफॉर्म किए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब लिस्ट 1 में कुछ परफॉर्मेंस अप्रेजल के मेथड्स दिए गए और सेकंड लिस्ट में उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, और ये टॉपिक भी आपकी आपसे पूछी जाएगी, इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन आपका आएगा और स्पेशली मेथड पे ही क्वेश्चन पूछा जाता है। तो परफॉर्मेंस अप्रेजल टॉपिक से दोस्तों एक मेथड से क्वेश्चन आएगा और एक ये जो यहाँ पे बायसेस होते हैं वहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो एक एक करके देख लेते हैं।
कह रहे हैं 360 degree feedback, MBO that is management by objective, BARS that is behaviorally anchored rating scale and graphing rating scale. ये चारों ही मेथड से एक एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को इवेल्युएट किया जाता है। ठीक है, तो 360 डिग्री दोस्तों क्या होता है, हम लोग मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं कि जहाँ पे पूरा ये एक सर्कल बना देगा, हर तरफ से आपकी परफॉर्मेंस को मेज़र किया जा रहा है। तो एक एम्प्लॉय है, इसके बारे में अगर हमें जानना हो कि ये कैसा काम कर रहा है, तो इसके जो पीयर हैं, इसके जो साथी हैं, इनके अंडर में जो काम करने वाले जूनियर हैं, इनके ऊपर काम करने वाले मैनेजर हैं, हर एक बंदे से इनके बारे में, इनकी परफॉर्मेंस को हम क्या करेंगे, जानेंगे, इवैल्यूएट करेंगे। तो 360 डिग्री फीडबैक क्या हो गया, involves take input from peers, subordinate and supervisor to assess an employee performance. वहीं MBO क्या होता है, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव, यह एक कोलैबोरेटिव गोल सेटिंग अप्रोच है जहां पे एक एम्प्लॉय और एक मैनेजर साथ साथ मिल करके अपने ऑब्जेक्टिव्स को डिफाइन करते हैं और उस पर वर्क करते हैं। ठीक वैसे बार्स क्या है, बिहेवियरली एंकर्ड रेटिंग स्केल, नाम से ही समझ में आ रहा है कि एक मेजरमेंट स्केल होगा, उस स्केल के बेसिस पे रेटिंग दी जाएगी। तो कुछ क्वालिटेटिव डिस्क्रिप्शंस होंगे, कुछ क्राइटेरिया होंगे जहां पे आपके बिहेवियर के बेसिस पे आपको रेट्स दिए जाएंगे। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ये सेकंड के साथ जाएगा। ग्राफिंग रेटिंग स्केल का मतलब क्या है, एक ग्राफ होगा, ग्राफ में आपके परफॉर्मेंस के बेसिस पे आपको रेट्स दिए जाएंगे अलग अलग क्राइटेरिया के बेसिस पे। सो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा option number C. Yes exactly. चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब दोस्तों देखो ये पैटर्न, ऐसा क्वेश्चन आपको गारंटेड मिलने वाला है। ठीक है, एक कॉन्सेप्ट दे दिया जाएगा और ये कॉन्सेप्ट किसने दिया था, कह रहे हैं who differentiates between two approaches relative to HR auditing, that is those centered on the functions internal aspect and those centered on external aspect. तो कह रहे हैं कि किसने जो है HR auditing के दो अप्रोचेस के बीच में डिफ्रेंशिएशन बताया था, एक जो फोकस्ड होगा इंटरनल ऑडिटिंग पे और दूसरा जो फोकस्ड होगा एक्सटर्नल एस्पेक्ट्स पे। क्या वो फ्लैमहोल्ट्ज थे, वॉकर थे, कीथ डेविस थे या फिर डेविड कैम्बेल थे? अब ऐसे ही क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए चैलेंजिंग बनते हैं क्योंकि इसका आंसर आप तभी दे पाओगे जब आपने वाकई में पढ़ा हुआ होगा ये अप्रोच।
ओके, चलिए चेक कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट होगा। ये कॉन्सेप्ट देने वाले जो थियरिस्ट थे वो थे Walker. Next question, an example of fringe benefit aimed at promoting work life balances. कह रहे हैं कि किसी भी एम्प्लॉय के वर्क लाइफ बैलेंस को प्रमोट करने के एम से कौन सा फ्रिंज बेनिफिट दिया जाता है? Stock options, flexible working hour, performance based bonuses या profit sharing plans. Work life balance का मतलब दोस्तों ये है कि अब हम अपने सर्वाइवल के लिए जॉब तो कर रहे हैं जिसके लिए हम किसी ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट हैं, बट हमारी एक फैमिली भी है तो फैमिली को भी टाइम देना है। तो जॉब और फैमिली के बीच में टाइम को बैलेंस करना is work life balance. तो आज के डेट में मॉडर्न एरा में मोस्टली ऑर्गेनाइजेशंस क्या करते हैं कि हम कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी पे डिपेंडेंट ज़्यादा हो रहे हैं, तो इसका एक बेनिफिट ये भी हो रहा है कि हम आराम से घर से भी काम कर सकते हैं या फिर अपने सुटेबल टाइम के बेसिस पे भी हम अपने काम को कर सकते हैं। अगर हम अर्ली मॉर्निंग में के लिए कॉन्फिडेंट हैं तो अर्ली मॉर्निंग में भी काम कर सकते हैं, या फिर लेट नाइट के लिए भी अगर हम यहाँ पे हमें आराम है जॉब के लिए तो हम नाइट शिफ्ट को भी ज्वाइन कर लेंगे। तो इस तरीके से फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर जो है ये कहीं ना कहीं एक फ्रिंज बेनिफिट का एग्जाम्पल है जिससे कि एक पर्सन आराम से अपनी वर्क लाइफ को बैलेंस कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये डिस्प्यूट बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस, कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं दोस्तों। कह रहे हैं identify which of the following the correct statement is given below. दो स्टेटमेंट दिए गए, कौन सा करेक्ट है हमें ये बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है conciliation involves a neutral third party facilitating discussions between parties to reach an agreement. कह रहे हैं कंसिलिएशन में एक न्यूट्रल थर्ड पार्टी आएगी जो कि दो पार्टी जिनके बीच में डिस्प्यूट चल रहा है उनके बीच में डिस्कशन कराएगी और जिससे उनके बीच में सुलह हो जाए। स्टेटमेंट 2 में कह रहे हैं arbitration is a legal proceedings where a court or tribunal decides the dispute based on evidence and argument. कह रहे हैं आर्बिट्रेशन एक लीगल प्रोसीडिंग है जहां पे मामला कोर्ट में जाएगा और कोर्ट डिस्प्यूट को डिसाइड करेगा एविडेंसेस या आर्गुमेंट के बेसिस पे। तो क्या ये दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं?
अब दोस्तों डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए बहुत सारे यहाँ पे मैकेनिज्म यूज किए जाते हैं, ठीक है। इंटरनली भी ऑर्गेनाइजेशन में डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म होते हैं, कुछ अल्टरनेट डिस्प्यूट मैकेनिज्म भी होते हैं, और वहीं कोर्ट भी एक आखिरी ऑप्शन होता है। तो यहाँ पे दोस्तों स्टेटमेंट नंबर 1 जो लिखा था कंसिलिएशन को लेके, ये तो बिल्कुल सही है कि यहाँ पे दो पार्टी के बीच में कोई मतभेद हो गया, कॉन्फ्लिक्ट हो गया, अब आपस में सुलह नहीं करा पा रहे हैं, तो एक थर्ड पार्टी की हम हेल्प लेंगे। ये थर्ड पार्टी न्यूट्रल होगी, इसमें से ये किसी की रिलेटिव नहीं होगी, ये दोनों के बीच में क्या कराएगी, सुलह कराने का काम करेगी। बट स्टेटमेंट 2 रॉन्ग दिया था, क्यों? क्योंकि स्टेटमेंट 2 में लिखा था कि आर्बिट्रेशन जो होता है, आर्बिट्रेशन में हम कोर्ट में मामला ले जाते हैं और एविडेंस के बेसिस पे या आर्गुमेंट के बेसिस पे कोर्ट डिसीजन लेता है। नहीं, अगर कोर्ट में मामला चला गया, कोर्ट डिसीजन लेगा, तो इस प्रोसेस को दोस्तों हम एडजुडिकेशन बोलते हैं, ना कि आर्बिट्रेशन। आर्बिट्रेशन में कोर्ट के बाहर सारे फैसले निपटाए जाते हैं। जब पार्टी चाहे कि कोर्ट में मामला न जाए तब वो आर्बिट्रेशन करती। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले बता दूं दोस्तों कि सेशंस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिल रहा होगा, नो डाउट बेनिफिट आपको मिल रहा होगा, आपको समझ में आ रहा होगा कि आपको अभी कितना और सीखने की ज़रूरत है, या फिर डेली कॉन्सेप्ट भी आपके क्लियर हो रहे होंगे। फिलहाल अगर अभी तक आप टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हुए हैं तो ये मेरी ऑफिशियल आईडी है, आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। जितने भी फ्री सेशंस के प्लानर हैं, हम before conducting the session live होने से पहले ही आधे घंटे पहले इस ग्रुप में प्लानर को डिस्प्ले कर देते हैं, शेयर कर देते हैं। इससे आप सभी लोगों को पहले से पता चल जाता है कि किस टाइम पे क्या सेशन होने वाला है और उस बेसिस पे आप अपना टाइम निकाल करके वो सेशन को लाइव देख सकते हैं। साथ ही साथ जो भी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन होती है एजेंसी की तरफ से, वो भी इंफॉर्मेशन 24/7 टाइमली बेसिस पे हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो इसी के लिए ग्रुप में जुड़ना आपका ज़रूरी भी हो जाता है, जिससे कि आपको सारी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are key concepts of industrial relation. इसमें से कौन कौन से इंडस्ट्रियल रिलेशन के की कॉन्सेप्ट्स हैं? Lean management, collective bargaining, unionisation, total quality management या फिर ग्रीवेंस हैंडलिंग। इंडस्ट्रियल रिलेशन से रिलेटेड कौन कौन से कॉन्सेप्ट्स हैं जो यूज किए जाते हैं?
तो दोस्तों जब हम क्वालिटी मैनेजमेंट प्रोसेस करते हैं तब वहाँ पे लीन मैनेजमेंट का यूज होता है, जहाँ पे हम अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करते हैं वेस्टेज को रिड्यूस करके। कलेक्टिव बार्गेनिंग इंडस्ट्रियल रिलेशन का एक कॉन्सेप्ट है। यूनियनाइजेशन भी इंडस्ट्रियल रिलेशन का एक कॉन्सेप्ट है, जहाँ पे वर्कर और मैनेजमेंट के बीच में एक यूनियन भी होगा जो कि इनके बीच में हमेशा बार्गेनिंग कराता है, इनके बीच में अग्रीमेंट कराता है। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट भी इंडस्ट्रियल रिलेशन का पार्ट नहीं है। ग्रीवांस हैंडलिंग इंडस्ट्रियल रिलेशन का पार्ट है कि दो पार्टी के बीच में कोई भी डिस्प्यूट हो जाए तो उसको कैसे हैंडल करना है। तो करेक्ट हमारा क्या हो जाएगा? Second, third and fifth. Option number B यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहे हैं if we find someone physically attractive we might assume they are also intelligent or kind, even without direct evidence. So this is an example. कह रहे हैं कि अगर हम किसी को देखते हैं वो फिजिकली काफ़ी अट्रैक्टिव है तो हम ये अज्यूम कर लेते हैं कि वो इंटेलिजेंट भी होगा या फिर काइंड होगा, बिना किसी प्रूफ के, बिना किसी प्रमाण के। तो ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? Is that a horn effect, halo effect, stereotyping या फिर सेंट्रल टेंडेंसी बायसेस। दोस्तों जनरली क्या होता है, जैसे कि कोई भी आपने ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन किया, आपका फर्स्ट डे है, आप जब फर्स्ट डे जाते हो एकदम प्रॉपर प्रॉपर ड्रेस में जाओगे, बूट पॉलिश होंगे आपके, ठीक है, अच्छे से आप जाओगे, तो आपका जो फर्स्ट अपीयरेंस होगा, फर्स्ट इंप्रेशन होगा, उसी से आपके मैनेजर या आपके कलीग को लगेगा कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन्ड है। फिर उसके बाद आपने पोलाइटली बात भी कर लिया, तो यहाँ पे आप काइंड नेचर का भी मान लिया गया। अब देखो उसका कुछ बहुत प्रूफ नहीं है क्योंकि अभी आपका ये फर्स्ट डे है, लेकिन आपके फर्स्ट इंप्रेशन के बेसिस पे एक अजम्पशन बना लिया गया। This is known as halo effect. आपके एक पॉजिटिव एटीट्यूड की वजह से, एक पॉजिटिव रिएक्शन की वजह से एक अजम्पशन बना लिया गया। ये एक प्रिडिक्शन है, इसका रियलिटी से कोई लेना देना नहीं है। हो सकता है रियलिटी बेसिस में आप उतने अच्छे ना हो, बट इम्प्रेशन की वजह से हमने गलत जजमेंट कर लिया। Next question, Which of the following is the process of organizing, interpreting and giving meaning to sensory information received from the environment? कह रहे हैं इसमें से कौन सा एक प्रोसेस है जहाँ पे हम इन्वायरमेंट से जो भी चीज़ें कलेक्ट करते हैं, जो भी स्टिमुलस हमें इन्वायरमेंट से मिलता है, हम जो भी चीज़ें देखेंगे उस चीज़ को हम क्या करते हैं, ऑर्गेनाइज करेंगे, इंटरप्रेट करेंगे, एनालाइज करेंगे, ये हुआ तो क्यों हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद उसका एक मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन उससे हम बना लेंगे, उसका एक मीनिंग निकाल लेंगे। तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? अटेंशन, कोग्निशन, परसेप्शन या फिर सेंसेशन। इजी है। अब हो सकता है दोस्तों कि हमने जो चीज़ देखा उसको हमने गलत तरीके से, गलत नज़रिए से देखा और गलत तरीके से इंटरप्रेट भी कर लिया। अब गलत तरीके से इंटरप्रेट करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है मीनिंग भी गलत निकलेगी। तो मीनिंग सही निकल रही है, गलत निकल रही है, ये पूरी तरीके से क्या है, ये हमारा अपना एक परसेप्शन है। और हमारा जो भी परसेप्शन होता है कहीं न कहीं ये हमारे कल्चर को भी डिनोट करेगा कि भाई हम जैसे लोगों के बीच में उठते आए हैं, हमारा फैमिली और बैकग्राउंड जैसा है, जैसा हम अपने घर में देखते हैं, दोस्तों को देखते हैं, हमारी सोच वैसी ही बन गई है। तो उसी तरीके से जब हम किसी चीज़ को देख रहे हैं तो उसको लेकर के हमारा नज़रिया भी कुछ ऐसा ही बन रहा है। That is a perception. ठीक है। सो दोस्तों क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं और डेली बेसिस पे यहाँ पे हम आपके लिए क्वेश्चंस भी लेके आ रहे हैं और नो डाउट और यहाँ पे आपको सेशन से बेनिफिट भी मिल रहा होगा क्योंकि यहाँ पे हर एक टॉपिक को मैं डिस्कस करते हुए चल रही हूँ। फिलहाल आपको बताते चलूँ, अगर आप दिसंबर साइकिल में के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, JRF crack करना चाहते हैं, तो उम्मीद कर रही हूँ कि आपने अच्छे से कॉन्सेप्ट्स को समझ लिया होगा, बेसिक्स आपने अपना स्ट्रॉन्ग कर लिया होगा। नहीं किया है तो आपके पास एक लास्ट अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, जहां पे बूस्टर कोर्स के थ्रू आप अपने कॉन्सेप्ट्स पे भी कमांड बना सकते हैं, साथ ही साथ आप अपनी प्रैक्टिसेस को भी और बूस्ट कर सकते हैं। क्योंकि इस कोर्सेज में हम आपको पेपर 1 पेपर 2 का कंप्लीट पैकेज देते हैं और फाउंडेशन बैच जहां पे हर एक टॉपिक को डिटेल में समझाया जाता है उन कोर्सेज का भी एक्सेस हम आपको देंगे। साथ ही साथ लाइव सेशंस होंगे प्रैक्टिसेस के लिए और इसके साथ ही साथ मॉक टेस्ट भी आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो दोस्तों ये बिल्कुल पॉलिशिंग की तरह है जो कि आपके प्रिपरेशन को एकदम से पॉलिश कर देगा, एक फिनिश टच देगा और इसके बाद आप बेहतरीन प्रिपरेशन के बाद अपना एग्जाम जब दोगे तो कॉन्फिडेंट तो होगे ही, साथ ही साथ इसका रिजल्ट भी आपको अच्छा मिलेगा।
तो इसी के साथ दोस्तों, सेशन पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट जरूर करें और जुड़े रहिए हमारे साथ हमारे अपने प्लेटफॉर्म पे। Thank you so much.